नमस्कार, मैं RenuMishra अपने चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। आज के इस वीडियो में मैं ब्लाउज़ कट डिज़ाइन का बहुत ही सुंदर सा बैग बना रही हूँ। बहुत ही आसान तरीके से इस बैग को मैं आपको बनाना बताऊँगी और इस बैग को बनाने में ना एक मीटर कपड़ा लगा है और आप इसे किसी भी फैब्रिक से बना सकते हैं। मैंने इसे ना जो कुर्ती वाला कपड़ा आता है, कुर्ती के लिए जो कपड़ा आता है थान वाला, उससे बनाया है। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं कि इसका शेप कितना सुंदर लग रहा है और साइज़ भी एकदम परफेक्ट है। सामने की तरफ देखिए इसमें दो पॉकेट है जिससे कि आप छोटी-मोटी चीज़ों को ना अलग-अलग करके रख सकते हैं। बैग अंदर से भी पूरी फिनिशिंग के साथ बना हुआ है और एक पॉकेट इसमें अंदर की तरफ भी मैंने बनाया है। अगर आप ब्लाउज़ या कुर्ती सिल लेते हैं तब तो ये बैग बनाना आपके लिए बहुत ही आसान रहेगा। अगर नहीं भी आता होगा तो भी इस वीडियो में मैंने एकदम अच्छे से स्टेप बाय स्टेप हर एक चीज़ बताया है, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो आइए बैग को बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें सभी पीसेस को क्विल्ट करना होता है। तो ये दो पीस है, क्विल्टिंग के लिए चाहिए होगा फोम और अस्तर। अस्तर के लिए कोई भी नया पुराना कपड़ा ले सकते हैं। अब दोनों का मेज़रमेंट देख लेते हैं। तो लंबाई है ना दोनों की सोलह इंच और चौड़ाई है तेरह इंच। सिक्सटीन बाई थर्टीन का इस तरह का ये दो पीस हमें लेना है। अगर आपको फोम नहीं मिल पा रहा है ना तो आप उसकी जगह जो आटा या चावल की बोरी आती है उसको यूज़ कर सकते हैं या फिर बुकरम भी लगा सकते हैं। अब इसमें हमें शेप देना है तो इधर से देखिए ये जहाँ से ये सोलह इंच है ना वहाँ से हम इसको बीच से फोल्ड कर लेंगे। तो इस चीज़ को ध्यान देना है कि जहाँ से सोलह इंच है वहाँ से इसको बीच से फोल्ड करके और अच्छे से ना चारों तरफ पिन लगा देंगे ताकि कटिंग करते समय ना इधर उधर ना हो, कपड़ा बिल्कुल बराबर रहे। तो इस तरह से ये पिन लगा के मैंने इसको सिक्योर कर लिया है। अब देखिए ये इधर से खुला हुआ भाग है और ये दूसरी साइड से बंद वाला भाग है। तो ठीक है, जिधर से खुला हुआ भाग है उधर से हमें कटिंग करनी है। तो यहाँ पर देखिए तीन इंच पे निशान लगा लेना है। तो साइड से तीन इंच पे निशान लग गया है और ऊपर भी तीन इंच पे निशान लगा लेना है। तो ऊपर की तरफ भी ये देखिए तीन इंच पे निशान लग गया है। दोनों तरफ ये तीन इंच पे निशान लगाने के बाद बीच में एक इंच पे निशान लगाना है। अब यहाँ पर देखिए तीनों को मिलाते हुए हल्का सा इस तरह से गोलाई देना है, जैसे कि हम ब्लाउज या कुर्ती में देते हैं। अब ये जिधर बंद है उस साइड हमें यहाँ पर देखिए ढाई इंच पे यानी कि टू पॉइंट फाइव इंच पे निशान लगाना है और ऊपर की तरफ दो इंच पे, ठीक है, यहाँ पर ये दो इंच पे निशान लग गया है। अब इन दोनों को भी मिलाते हुए हल्का से इस तरह से गोलाई देना है, ठीक है। अब ये तो शेप दे दिया है, अब इसको इसी शेप में कट करना है। तो यहाँ पर देखिए थ्री बाई थ्री का बॉक्स बना के हल्का सा सर्कल दिया, दूसरी साइड भी इस तरह से गोलाई देते हुए इसको कट कर लिया है। अब पिन जो है उसको निकाल लेते हैं। इसी तरह से दूसरा वाला जो पीस है उसको भी हमें कट करना है। तो इस तरह से नीचे की तरफ रखेंगे और फिर बराबर इसको भी कट कर लेंगे। तो देखिए बहुत ही आसान है। एक बार अगर आप सिलना शुरू करेंगे वीडियो देख के तो आप आसानी से फटाफट सिल लेंगे।
तो इस तरह से दोनों पीसेस की कटिंग हो चुकी है। अब कोई सा भी एक पीस लेंगे और जहाँ से कटिंग है वहाँ से हमें डेढ़ इंच यानी कि वन पॉइंट फाइव इंच पे निशान लगाना है और यहाँ पर कट कर लेना है। ठीक है, कट करने के बाद यहाँ पर जिप को लगाना है। तो इसी के बराबर यानी कि सोलह इंच लंबा जिप लेना है और कपड़े के ऊपर जिप को उल्टा रख के पहले सिल लेना है। उसके बाद जो जिप है उसको ऊपर की तरफ करना है और यहाँ पर टॉप स्टिच करना है। इसमें देखिए मैंने दोनों साइड से रनर को पहले से लगा के रखा हुआ है। अब जो दूसरा भाग हमने कट किया है उसको जिप के ऊपर वाले भाग में मिला के इस तरह से सिल लेना है। अब इसको भी ऊपर की तरफ करेंगे और यहाँ पर भी एक सिलाई कर लेना है। अब इसी के बराबर का हमें प्लेन कपड़ा लेना है और दोनों को मिलाकर सिल लेना है। तो ये देखिए मैं पुरानी साड़ी का यूज़ कर रही हूँ अस्तर के लिए, पॉकेट के लिए। अब इसको इस तरह से चारों साइड से मिलाकर सिल लेते हैं। जिस शेप में इसकी कटिंग है वैसे ही इसको सिलना है। अब दोनों को मिला के सिलने के बाद जो भी एक्स्ट्रा ये कपड़ा है इसको हम काट लेंगे। तो ये देखिए अब इसमें ये एक पॉकेट बनकर रेडी हुआ है। आप चाहें तो इसमें एक बड़ा सा पॉकेट रहने दें या आप चाहें तो इसमें दो अलग-अलग पॉकेट बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैं दो पॉकेट बना रही हूँ, तो बीच से फोल्ड करके और फिर सेंटर में निशान लगा लेना है। सेंटर में निशान लगाने के बाद यहाँ पर सिलाई करनी है। तो इस सिलाई करने के लिए मैं यहाँ पर ये लेस ले रही हूँ और बीच में रखते हुए सिल लेना है। तो इससे क्या है ना, दोनों पॉकेट अलग-अलग हो जाएंगे। अगर आप चाहें तो इसमें एक पॉकेट भी रहने दे सकते हैं। अब एक लेस है ना, उसको जिप के ऊपर इस तरह से रखते हुए सिल लेना है। तो इस तरह से सामने का दोनों पॉकेट तैयार हो गया है और ये देखिए काफ़ी बड़े-बड़े पॉकेट हैं। अब इसके बाद दूसरा वाला जो पीस है उसको लेना है, उसमें हमें अंदर की तरफ पॉकेट बनाना है। तो अंदर की तरफ पॉकेट बनाने के लिए मैंने इस तरह का ये प्लेन कपड़ा लिया है। लंबाई है इसकी 11 इंच और इसकी जो चौड़ाई है वो है 6 इंच। इलेवन बाई सिक्स का ये कपड़ा है। कपड़े के ऊपर जिप को उल्टा रख के सिल लेना है। उसके बाद जिप को ऊपर की तरफ करके फिर यहाँ पर प्रेस स्टिच करना है। अब इसे हमें बैग में लगाना है। तो देखिए बीच से फोल्ड करके सेंटर में अंदर की तरफ निशान लगाना है, ठीक है। अब ये जो पॉकेट है इसमें भी सेंटर में निशान लगा लेंगे। अब दोनों जो निशान लगा हुआ है ना, दोनों को मिलाते हुए और ये किनारा दोनों ना इस तरह से मोड़ते हुए और चारों साइड से इसको सिल लेंगे। अभी देखिए अंदर वाला पॉकेट भी तैयार हो गया है। अब दोनों पॉकेट बनाने के बाद हमें बेल्ट बनाना है तो दो पीस ये बेल्ट लिया है, सेम कपड़े का बेल्ट मैं बना रही हूँ। लंबाई दोनों की है बाईस इंच और चौड़ाई है साढ़े तीन inch, twenty two by three point five inch दोनों का मेज़रमेंट है। अब ये देखिए दोनों किनारे से इस तरह से फोल्ड करेंगे, फिर बीच से फोल्ड करके सिल लेना है। इसी तरह से दूसरा जो बेल्ट है उसको भी सिल के रेडी कर लेना है। तो ये दोनों बेल्ट बन गया है। अब इसे हमें बैग में लगाना है। तो यहाँ पर देखिए ऊपर की तरफ सेंटर में इस तरह से बीच में रखते हुए और सिल लेना है। इसी तरह से दूसरा जो बेल्ट है उसको दूसरे पीस में सिल लेना है मिलाकर। तो इस तरह से दोनों बेल्ट भी लग चुका है। अब हमें इसमें ऊपर का जो कवर है उसको बनाना है। तो उसके लिए मैंने ये क्विल्टेड पीस लिया है, इसमें भी अस्तर फोम लगा के तीनों को मिला के सिल लिया है। इसकी भी लंबाई है सोलह इंच, लेकिन चौड़ाई इसकी बारह इंच है। तो ये सिक्सटीन बाई ट्वेल्व का एक पीस है। अब इसको हमें बीच से फोल्ड करना है और दो बराबर भाग में इसे हमें काटना है। अब इसको दो बराबर भाग में काटने के बाद इसके बीच में हमें जिप को लगाना है। तो अब ये कटिंग हो गई है। अब यहाँ पर जिप को लगा लेते हैं। तो वैसे ही लगाना है जैसे कि हमने पॉकेट में लगाया था। कपड़े के ऊपर जिप को उल्टा रख के पहले सी लेना है, उसके बाद जिप को ऊपर की तरफ करके फिर यहाँ पर प्रेस स्टिच करना है। तो इसमें जो रनर है उसको मैं बाद में लगाऊंगी। अब जो दूसरा भाग हमने कट किया है ना उसको जिप के दूसरे साइड में मिलाकर सिलना है। अब इसको भी सीधा करते हुए यहाँ पर सिलाई कर लेनी है। अब ये जिप लग चुका है। अब इसे हमें बैग में लगाना है। देखिए यहाँ पर इसको बैग का ये सामने वाला भाग लेंगे और इसको इस तरह से रखते हुए मिलाते हुए ऊपर की तरफ, और जहाँ से ये कटिंग है ना वहाँ से हमें सिलना है। यहाँ से सिलना शुरू करेंगे और दूसरी साइड जहाँ तक कटिंग है वहाँ तक सिलना है और हाफ इंच मतलब आधा इंच छोड़ते हुए सिलना है, एकदम किनारे से नहीं सिलना है हमें इसको। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है, जहाँ तक कटिंग है वहाँ तक ही इसको सिलेंगे। यहाँ से देखिए ये आधा इंच लगभग छोड़ते हुए मैं इसको सिल रही हूँ।
इस तरह से देखिए ये एक साइड सिलाई हो चुका है। अब इसी तरह से जो दूसरा वाला पीस है ना, उसको लेना है और उसको दूसरे साइड में इसी तरह से बिल्कुल सेम ऐसे ही मिलाकर सिलना है। तो यहाँ से देखिए जहाँ से ये कटिंग है वहाँ से सिलना शुरू करेंगे और इसको दूसरी साइड जहाँ तक कटिंग है वहाँ तक सिल लेंगे। एकदम देखिए किनारे से नहीं सिलना है इसको। तो अब इस तरह से ये तीनों भाग जुड़ गए हैं ना, अब बिल्कुल ऐसे शेप में हमें इसे कट करना है। अब इसी तरह से दूसरी साइड भी कट कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए हल्का हल्का इस तरह से कट लगाना है ताकि इसको पलटने में सिकुड़न ना आए, अच्छे से फिनिशिंग रहे। तो इस तरह से दोनों साइड हम थोड़ा थोड़ा इसमें बीच में ना सेंटर में इस तरह से कट कर लेंगे। अब इसको हमें पलटना है तो बहुत ही आसान है, बस ये जो बेल्ट है इसको पकड़ के इस तरह से खींच लेना है और कोना वगैरह ना अच्छे से निकाल लेना है। इसी तरह से बाकी के साइड भी देखिए बेल्ट को इस तरह से खींचते हुए और इसको सीधा कर लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से ये एकदम बराबर ये सीधा हो गया है। अब हमें क्या करना है ना, ये जहाँ पर ये जोड़ है ना, सिलाई है, यहाँ पर ऊपर एक टॉप स्टिच करना है जिससे कि बैग में फिनिशिंग अच्छी रहे। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से बराबर रखते हुए जहाँ पर सिलाई है वहाँ पर ऊपर से एक सिलाई कर लेंगे। इसी तरह से दूसरी साइड भी टॉप स्टिच करना है। अब ये ऊपर वाला जो रनर हमने नहीं लगाया था उसको लगा लेना है। तो दोनों साइड से मैं इसमें रनर लगा रही हूँ, आप चाहे तो केवल एक रनर भी लगा सकते हैं। तो ये दोनों लगाने से ना क्या है ना, दिखने में अच्छा लगता है और लोगों को पसंद भी आता है। तो इस तरह से दोनों साइड से मैंने ये रनर को लगा लिया है। अब साइड वाला भाग रेडी करना है तो उसके लिए देखिए यहाँ पर जहाँ पर ये दोनों ऊपर वाला भाग जुड़ा है वहाँ नाप लेना है तो पाँच इंच आ रहा है, ठीक है। मेरा ये नाप पाँच इंच आ रहा है और यहाँ पर जहाँ से ये जोड़ है वहाँ से दूसरी साइड जहाँ तक जोड़ है ना, इस तरह से नाप ले लेना है। तो ये आ रहा है थर्टी फोर इंच, ठीक है। तो thirty four by five inch का हमें एक पीस रेडी करना है साइड में लगाने के लिए। तो आप भी इस तरह से नाप लें, जितना आपका आ रहा हो मेज़रमेंट उस हिसाब से कट करें। तो ये देखिए इसकी चौड़ाई मैंने पाँच इंच रखी है, लंबाई इसकी अभी thirty four point five inch है, हाफ इंच एक्स्ट्रा है, इसको सिलने के बाद में कट कर लूँगी। ये भी क्विल्टेड पीस है, अस्तर फोम इसमें लगा हुआ है। अब इसको क्या करना है ना, यहाँ पर ये देखिए किनारे पर इस तरह से मिलाकर इसको सिल लेना है और उसके बाद एक साइड पूरा इसको इस तरह से सिलना है। पूरा सिलने के बाद जो लास्ट वाला दूसरा किनारा है उसको सिलेंगे ताकि जो भी बड़ा छोटा हो उसको हम कट कर सकें। तो इस तरह से देखिए पहले ये बीच का भाग सिल के फिर इसको घुमाते हुए दूसरी साइड सिल लेना है पूरा। अब इसको देखिए यहीं तक सिलेंगे, ये ऊपर का भाग बाद में सिलना है। अब दूसरा जो भाग है उसको पलट के दूसरी साइड मिलाते हुए सिलना है, इस तरह से बराबर रखते हुए, और इसको भी सिल लेंगे। अब ये पूरा सिल गया है ना। अब देखिए इससे क्या है, हम ऊपर वाला भाग अब सिलेंगे ना तो इसमें जो भी छोटा बड़ा होगा उसको हम काट के बराबर कर सकते हैं। तो ये देखिए हल्का सा जो हाफ इंच मैंने एक्स्ट्रा लिया था वो थोड़ा सा बढ़ गया है। तो अब इसको देखिए पहले सिलने के बाद तब कट करना है, इस चीज़ का ध्यान रखना है, पहले नहीं कट करना है, पहले सिल लेना है, उसके बाद जो भी छोटा बड़ा है उसको इस तरह से कट कर लेंगे, ठीक है। तो अब ये बैग एकदम से कंप्लीट है। अब यहाँ पर आप चाहें तो डबल ट्रिपल सिलाई कर लें या फिर इस तरह से लगभग डेढ़ इंच चौड़ा कपड़ा लें और जहाँ पर ये पूरा सिलाई है ना इसको मिलाकर पूरा सिल लें। तो इस तरह से पूरा ये पाइपिंग कर लेंगे तो बैग में क्या है ना फिनिशिंग भी आएगी और ये बैग जो है वो मजबूत भी हो जाएगा। तो इस तरह से ये देखिए मैंने ये डेढ़ इंच लगभग कपड़ा लिया है और पूरा जहाँ पर ये सिलाई है वहाँ पर एक साइड रखते हुए इसको पूरा सिल लेना है। अब सिलने के बाद इसको दूसरी तरफ पलटना है इस तरह से और फिर इसको देखिए डबल फोल्ड करते हुए सिल लेना है। इस तरह से पलटेंगे और दूसरी साइड और दो बार मोड़ते हुए इसको सिल लेना है। तो इसी तरह से पूरे बैग में पाइपिंग कर लेना है। तो ये देखिए इस तरह से ये पाइपिंग पूरा कंप्लीट हो चुका है।
अब इस बैग को सीधा करके देख लेते हैं। तो देखिए अब ये बैग काफ़ी मजबूत भी हो गया है। अब इसको सीधा कर लेते हैं, कोना वगैरह अच्छे से निकाल लेते हैं। तो देखिए कितना प्यारा सा ये बैग बनकर रेडी हो गया है। आप भी इस तरह का बैग ज़रूर बनाएं, बहुत ही स्टाइलिश लगता है देखने में और बनाना भी इसको बहुत ही ज़्यादा आसान है। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा ये बैग और ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक कमेंट शेयर करें, ताकि मैं आप लोगों के साथ और अच्छी अच्छी नई नई वीडियो शेयर कर सकूं। मेरा ये वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.